मुण इजबा इजा आपोई चिनाख़ जिलावाइब चिनाख़ इजबा इजबा इजबाइब आप आप सभी लोग उसे आगरा है इस आंदोलन को सफल बनाएं इसे इतना आगे बढ़ाएं कि बनारस के आंसत प्रधानमंतरी मोधी इस बात का संघ्यान ने क्योंकि हमने उन तक भी लेटर पहुंचाया है और अब तक कोई संघ्यान नहीं लिया है श्रीहनवान प्रसाथ पोदार सेवा समिती ट्रस्ट को उन्होंने सेटिफिकेट दिया है कि आपने बनारस में सबसे अच्छी सेवा किया है राशन वित्रण में राशन वित्रण के साथ साथ आप दृष्टिहीन बच्चियों के विध्याले को बंद करके एक तरफ तो आप उन्हें मार रहे हैं दूसरे तरफ सरकारों से आप प्रोत्साहन पा रहे हैं ऐसे नहीं चलेगा और प्रधान मंत्री को इस पर संग्यान लेना होगा इसके बंद हो जाने से तीन चार राज्यों के लोग प्रभावित होंगे जहारखंड उत्तरफदेश बिहार असम बहुत सारे दूर दराज राज्यों से आया करते थे लड़के पढ़ने उन लोगों को काफी दिक्कत होगी इसलिए आज वो चीजें पंद हो जाएंगी तो पहुंच गए लेकिन आने वाले विद्यारती लोग नहीं पहुंच पाएंगे इस बात का हमें दुख है और वारानसी में सिक्षा का एक स्ट्रक्चर है सिक्षा का एक अच्छा सा साधन है और ये साधन भी खराब हो जाएगा जो हमारे जैसे दिर्श्रिवादित के लिए बहुत दुखत का दुख की बात होगी हमने अपने हक मांगते हैं किसी से बीक मांगते हैं लग बक 25 जून को तो हमने टी सी वापस कर दिया तो आपयटी नहीं को जाया कुछ है गारंटी नहीं देए फिर हम ते बीना पूछे हमारी टी सी अधार काट सब पुछ लखनौ भेज कर बिना हमारे मर्जी के उन्हों ने डिविशन करा दिया हम्राइब लखनौ नहीं थी आपके अभिवागों के लिए इसकूल को प्रासना पत्र भी लिखा कि आप लोग ऐसा मत कीजिए बच्चों का फिज रूब जाएगा तो उन्हों कुछ नहीं कर सक करा सकते हैं आप लोग करा सकते हैं तो कराइए वरना हम कुछ नहीं करा दिया कि बच्चे क्लास ज्यादा बोलते हैं इनको हटा दिया जाए तो जुनिया च्यातर बोल नहीं पाएंगे कब से कब तक आप महां थे मैं वहाँ 2007-2008 तक कक्षा 2-12 में तक वहां मैं पढ़ाई किया हूं फीस बिल्कुल नहीं निशुल्क सुविदा है कि यही चाहते हैं किसी भी हालात में किसी माने हमारी स्कूल खुलनी चाहिए सरकारी हो तो सरकार ले सरी हर सल का में यह नियम पसंद नहीं आता सर्थ झाले ले लांटी हले हमार बाल खथ तक किसे को क्षा 2-16 में प्रबवर ऑनाता सर्थ थे परितकत क्षा 2-17 में, अजड़ दोग।